आज के सेशन में गाइज हम लोग डिसकस करने जा रहे हैं दे हिंदू नियूस पेपर आज के साथ जाकर कि हम लोग डिसकस करेंगे कि आज की डेट में इंडिया और जपान के किस तरह के के relations हैं दूसरा important article हमारे रहेगा Ukraine conflict से related देखे क्या है जैसे कि आप सब जानते हैं कि रशिया और Ukraine के बीच में जो conflict चल रहा है उस वज़ा से इंडिया के उपर भी काफी जाधा economic pressure यहां पर पढ़ता हुआ देखने को मिल साथ इसाथ जो तीसरा important article आज के session में हमारा रहेगा उसके अंदर हम लोग बात करेंगे national pharmaceutical pricing authority के बारे में जो हम लोग medicines वगेरा consume करते हैं तो उनका pricing mechanism किस तरह के से तै किया जाता है क्या रहता है वो हम यहां पर discuss करेंगे साथ ही साथ हम लोग यहां पर बात करेंगे golden लंगूर के status के बारे में तो यह सब articles को आज हम discuss करने जा रहे हैं चलिए शुरुआत करते हैं आज के हमारे session की session को शुरू करने से पहले आप सब लोगों के लिए एक important information information यहां पर यह है कि अनग आदमी आप लोगों के लिए ले सब्सक्राइब करें तो आप अनगेडमी के साथ जाकर के अपनी preparation को भी बूस्ट अब कर सकते हैं कुछ नए batches अनगेडमी आप लोगों के लिए लेकर के आया है बट कोशन यहां पर यहां पर यहां आता है कि अनगेडमी ही क्यों क्यों आप अनगेडमी को subscribe करें तो देख चास हजार से जादा learners अपने आपको अनगेडमी टेस्ट में enroll करा चुके हैं तो यह सब आप देख सकते हैं कि अगर आप यहां पर देखें तो काफी better experience आपको यहां पर मिलेगा साथ ही साथ यहां पर अगर हम बात करें तो आपको printed comprehensive notes भी मिलेंगे आपकी practice के लिए 20,000 से जादा questions आपको provide कराए जाएंगे mcq based crash courses रहेंगे और साथ ही साथ यहां पर अगर हम बात करें तो live one-on-one mentorship भी आपको दी जाएगी तो यह सब benefits आपको मिलते हैं अनगेडमी के साथ अनगेडमी आप लोगों के लिए test series भी लेकर के आया है जो कि prelims के point of view से काफी जादा important रहेगी यहां पर आपको general studies और CSET के test देखने को मिलेंगे 2022 और 2023 aspirants के लिए test series रहेगी काफी जादा helpful आपके लिए 50,000 से जादा learners इसमें अपने आपको enroll कर चुके हैं साथ ही साथ यहां पर अगर हम बात करें तो अनगेडमी आप लोगों के लिए कुछ subscription plan भी लेकर के आया हैं लोन की facility आप लोगों के लिए ही बाकी जब आप लोग यूज करोगे हमारा referral code rank 10 तो हमारा referral code rank 10 यूज करने पर आपको extra 10% का discount मिल जाएगा अनगेडमी सब्सक्रिप्शन पर बाकी अनगेडमी आप लोगों के लिए एक free comprehensive interview guidance program भी लेकर के आया है जिन लोगों का भी इस interview के लिए guide करा जाएगा साथ ही साथ यहां पर अगर हम बात करें तो last year भी हमने इस तरह की का program करा था और 170 प्लस toppers का selection हमारे इस interview panel के थू हुआ था जब अगर हम पैनल की बात करें तो यहां पर आपको retired bureaucrats और serving bureaucrats देखने को मिल जाते हैं जिन के पास एक real life experience है और जो mock interviews है वो first week of April से start होने जा रहे हैं तो प्रीज जाएं जाकर के enroll करें join करें unacademy का store already open हो चुका है डेली के अंदर old रजिंदर नगर पूसा रोड पर आप वहां पर भी जाकर के visit कर सकते हैं एक real life experience आप ले सकते हैं तो प्रीज जाएं जाकर unacademy के साथ अपने preparation को boost up करें use referral code rank 10 for extra 10% discount and to participate free of cost in scholarship test and daily quiz तो चलिए शुरुवात करते हैं आज के session की देख लेते हैं important news article जो कि आज के the Hindu newspaper के अंदर है और हमारे exam के point of view से important है देखें news सबसे पहली जो यहां पर हमारे सामने है वो है इंडिया और जैपान के relations से related अगर हम बात करें जैपान की तो देखें जो जैपान के प्राइम मेनिस्टर हैं फूइमो किशिदा वो इस टाइम पर इंडिया आए हुए हैं और इंडिया जब वो आए तो प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी से मुलकात हुई और इस मुलकात के दौरान काफी सारी चीजों पर discussion हुआ यहां पर अगर हम बात करे तो इन्वेस्टमेंट्स के उपर भी बातचीत हुई साथ ही साथ जो है लेसी के इशू पर भी discussion हुआ चाइना किस तरह किसे क्या कुछ हरकते कर रहा है वो सब बातचीत यहां पर हुई इसके अलावा रशिया के मामले पर भी उन्होंने बातचीत रखे जैसे कि आप सब ल भी करी बटकुल मिला करके यहां पर अगर हम बात करें तो यह meeting काफी जाधा important रही इंडिया और जैपान के relations के point of view से अब देखें क्या है कि अगर हम यहां पर बात करें इंडिया और जैपान की सबसे पहले आपको यह समझना होगा कि यह जो जैपान के Prime Minister इंडिया आए है इसके पीछे क्या कुछ important reasons हैं यानि कि अगर हम strategic reasons की बात करें तो strategic reasons पहले आप समझेए फिर उसके बात हम economic importance की बात करेंगे कि आज की डेट में इंडिया और जैपान की जो economic importance है वो क्या है देखो सबसे पहले अगर हम strategic reasons की बात करें तो यह meeting important इसलिए है कि पहली बात तो यह कि इंडो पैसिफिक को लेकर के इसमें बात्चीत हुई कि किस तरह के से इंडो पैसिफिक को लेकर के फ्री ओपन एंड इंक्लूजिव रखा जाएगा क्योंकि आप सब जानते हैं कि इंडिया और जैपैन दोनों क्वाड के मेंबर हैं ठीक है जब हम क्वाड की बात करते है Quadilateral Security Dialogue की जब हम बात करते हैं तो Quad के अंदर आपको India, Japan, साथ यसाथ US और Australia देखने को मिल जाते हैं तो India और Japan ने जो है Quad को लेकर के discussion करा इंडो Pacific को लेकर के बातचीत करी साथ यसाथ जो इस टाइम पर कुछ recent developments हुए है रशिया की conflict की वज़ा से तो उसको नजर में रखते हुए यहाँ पर यह बातचीत वगेरा हुई इंडो Pacific को लेकर के साथ यहाँ पर अगर हम बात करें तो basically इंडिया और Japan ने एक reciprocal provision of supplies and service agreement भी sign करा यहने कि कुल मिला कर कि अगर हम यहाँ पर बात करें तो और services को लेकर के साथ ही साथ यहाँ पर अगर हम बात करें तो देखे क्या है कि 2017 में एक summit हुई थी इंडिया और जैपान के बीच और इसमें जो हमारा eastern नौर्थीस्ट इंडिया है वहाँ पर development को लेकर के discussion करा गया था तो यहाँ पर हमने एक एक्ट इस्ट फोरम बनाया था जिसमें इंडिया और जैपान दोनों मिल करके इंडिया के नौर्थीस्टन पार्ट्स में क्या करेंगे development projects पर काम करेंगे तो इस एक्ट इस्ट फोरम का सीधा सीधा मकसद यही था कि भई जादा से जादा development projects पर ध्यान दिया जाए, connectivity पर ध्यान दिया जाए, forest management पर ध्यान दिया जाए और साथ ही साथ यहाँ पर disaster risk reduction पर काम करा जाए और capacity building के projects पर काम करा जाए यानि कि दोनों देश North East India में infrastructure developments में एक दूसरे को coordinate करेंगे साथ ही साथ यहाँ पर अगर हम बात करें तो यह जो पूरा का पूरा act east forum है 2017 से यह काम चल रहा है इसकी अगर हम यहाँ पर बात करें तो देखें मेघालिया, त्रिपुरा, मिजोरम यहाँ इन सब एरियाज में highways वगेरा बनाने हैं बेटर connectivity यहाँ पर पहुंचानी है अगर हम बात करें last year तो आपको ध्यान होगा कि last year प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने असम और मेघालिया के बीच में एक 20 किलोमेटर लंबा bridge बन रहा है जो ब्रह्मपुत्रा रिवर पर उसकी भी foundation रखी है तो यह भी अपने आप एक important है यह क्या करेगा कि North East India में connectivity को बढ़ाएगा साथ ही साथ अगर आपको याद हो तो 2021 में India, Japan और Australia तीनों देशों ने supply chain resilience initiative को sign करा था यह supply chain resilience initiative इसलिए sign करा गया था क्योंकि अगर हम बात करें COVID-19 की तो COVID-19 के समय पर काफी essential supplies की दिक्कत हो गई थी, shortage हो गई थी तो in future Indo-Pacific region में इस तरह के की problem ना आए तो India, Japan और Australia ने एक supply chain resilience initiative पर भी sign करा था तो उसको लेकर के भी discussion हुआ कि कैसे दोनों देश आपस में दूसरे को supply chains में मदद करेंगे किस तरह के से जो है यहाँ पर काम होगा तो कुल मिला करके अगर हम यहाँ पर बात करें इस meeting की तो strategic point of view से यह meeting काफी ज़ादा important थी इन सब चीजों पर discussion वगेरा हुआ साथ ही साथ देखो अगर हम यहाँ पर बात करें economically जैपान और इंडिया economically अगर आप देखें तो बहुत important relations share करते हैं यानि कि अगर हम economic component को समझने की कोशिश करें इंडिया और जैपान के relations के बीच तो दोनों देशों के leaders ने यह target set करा है कि आने वाले 5 साल के अंदर हम 42 billion dollars का investment इंडिया में करेंगे जैपान का कहना है कि आने वाले 5 साल में यानि कि next 5 years में जैपान क्या करेंगा 42 billion dollars का investment इंडिया में करेंगा यह बात जैपान ने कही है तो दोनों देशों के बीच जो relations है ना इंडिया और जैपान के जो relations है इन दोनों के relations के बीच economic component काफी important हो जाता है अगर आप देखें तो जब प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी मदब मोदी जी जब CM से PM बने जब वो प्रधान मंत्री बने तो पहली बार वो जैपान गए थे 2014 में और जब वो 2014 में जैपान गए तो उसके बाद से दोनों देशों के बीच में हमें काफी important relations develop होते हुए देखने को मिले काफी सारे important decisions पर बातचीत हुई उस time पर जो है जैपान के प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे शिंजो आबे तो काफी चीजों पर उनसे बाचीत हुई साथ ही साथ यहां पर अगर हम बात करें तो 2014 में दोनों देशों ने एक target set करा था कि भाई हम क्या करेंगे इंडिया में जैपान जो है 3.5 trillion Japanese yen public and private investment का target लेकर के चल रहा था कि हम इंडिया में 3.5 trillion Japanese yen इंवेस्ट करेंगे तो वो दोनों देशों ने काफी हद तक इंवेस्ट कर लिया है आज की रेट की अगर हम यहां पर बात करें तो लगबग लगबग 14155 Japanese company इंडिया में काम कर रही है जैपान ने इंडिया के अंदर industrial township भी establish करी है नीमराना राजिस्थान और श्री शिटी आपका अंद्रपरदेश के अंदर साथ ही साथ अगर हम बात करें foreign direct investment की तो जैपान इंडिया के अंदर fifth largest source है foreign direct investment का यानि कि जैपान से काफी ठीक ठाक foreign direct investment इंडिया में आता है साथ ही साथ काफी सारे infrastructure projects हैं जिसमें हम जैपान के साथ मिलकर के काम कर रहे हैं जैसे की एहमदाबाद और मुंबई के बीच में जो bullet train बनाई जा रही है उसमें भी यहाँ पर जैपान हमारी मदद कर रहा है साथ ही साथ जो हमने dedicated freight corridors बनाए हैं railways के लिए उसमें जैपान हम बात करें digital partnership की तो जैसे कि आपको पता है कि इंडिया आज की रेट में एक digital revolution कर रहा है देश के अंदर तो हमारे यहां पर 2018 में दोनों देशों ने digital partnership भी साइन करी थी और जैसे कि आप जानते हैं कि प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी जी startup culture को promote करने पर काफी जादा जोर द करें तो दोनों देश के जो private sector है technology में hundred million dollars का investment हो चुका है तो एक ठीक ठाक relations आज की रेट में हम दोनों देशों के बीच में देखते हैं साथी साथ क्या है कि चाहे 5G का area हो गया हो या undersea cable हो गया हो इसमें भी Japan हमारी मदद कर रहा है तो कुल मिला करके information communication and technology में भी Japan हमारी का जादा cooperation कर रहा है काफी जादा हमारी मदद कर रहा है साथी साथ skill development में भी Japan हमें काफी जादा support कर रहा है skill development की अगर हम यहां पर बात करें तो आज की डेट में इंडिया के अंदर 19 जैपैं इस्टिट ऑफ manufacturing established हैं यह institute क्या करते हैं यह institute जो है Japanese company ने इंडिया में लगाए है यहां पर workers को training दी जाती है skilling दी जाती है skilled काम के लिए उन्हें train करा जाता है साथी साथ यहां पर अगर हम बात करें तो अब तक लगभग लगभग 220 Indians को जैपैन में नौकरियां भी मिली हैं तो दोनों देशों के बीच में जब हम बात करते हैं economic relations की तो एक बहुत ही ठीक अगर्फाक economic relations दोनों देशों के अंदर हमें देखने को मिलते हैं और यही जो economic relations है दोनों देशों के बीच में एक मजबूत bilateral link establish करते हैं तो यह था यहां पर इंडिया और जैपैन के relations के बारे में और हमने यहां पर डिसकस करा कि जो यह Japanese Prime Minister किशिदा फूमियो किशिदा इ चीज़ें clear हैं तो make sure to like the video video को like जरूर करें आप लोग अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है अब चलते हैं आगे की तरफ और बात करेंगे another important news की another important news is related to Kashmiri Pandits क्या है news ध्यान से इसको समझने की हम कोशिश करेंगे देखेगा इस क्या है जैसे कि आप सब लोग जानत चमीर की 1990 के आसपास तो उस time पर लगभग लगभग 64,827 migrant families जमू कश्मीर के अंदर हमें देखने को मिली क्योंकि उस time पर क्या था कि terrorism was at its peak in जमू कश्मीर, extremism बहुत जादा था, पाकिस्तानी sponsor terrorism काफी जादा था उस area में, जिस वज़ा से क्या हुआ कि बहुत बड़े number मे हम क्या देखते हैं कि कश्मीर के लोगों को migrant करना पड़ा, जिसमें कश्मीरी पंड़त्स की भी काफी सारी families थी, और अगर हम बात करें total area की, तो parliamentary panel की ये report है, जिसमें लिखा गया है कि 64,827 registered migrant families है जमू कश्मीर के अंतर, और इसमें 60,000 जो हैं वो हिंदू families है, और 2600 Muslim families है और 1700 Sikh families हैं, यानि कि कुल मिला करके अगर हम यहां पर बात करें, तो हम क्या देखते हैं कि 1990 में काफी बड़े level पर कश्मीर से Hindu, Muslim और Sikh families को migrant करना पड़ा था, because of the terrorism and all that extremism which was happening in Kashmir during that time, अब देखे क्या हुआ कि यहां पर अगर हम बात करें, इन 64,000 families की, तो यह जो 64,827 families हैं, इसमें 43,494 families जो हैं वो जमू में registered हैं, 19,338 families जो हैं वो डेली में registered हैं, और 1995 families जो हैं वो बाकी states और union territories में registered हैं, अभी भी लगभग लगभग 5200 families ऐसी हैं, जिनके जो की migrant camps में रह रही हैं, आप देख सकते हैं कि इस incident को हुए वे, इस unfortunate incident को हुए हुए, 30 years से जादा हो गए हैं, बट still there are more than 5200 families जो की अभी भी कहीं ना कहीं migrant camps के अंदर रह रही हैं, तो यह number अपने आप में काफी बड़ा हो जाता है, अब देखे क्या है कि आज कल जो यह कश्मीरी पंडिस का मामला है, वो काफी जादा, मतलब लाइंग लाइंग लाइट में ह आप कह सकते हैं, क्योंकि अभी मूवी आई है कश्मीर फाइल्स तो उसको लेकर कि ना काफी जादा यह issue इस टाइम पर sensitive हो रखा है, मतलब काफी जादा यह issue जो है लोगों की जबाँ पर है बाचीत हो रही है, तो इसी बीच क्या हुगा कि हमारे होम मिनिस्टर साहब, union हो मिनिस्टर अमिशा जी वो जमू कश्मीर गए, तो जमू कश्मीर में वहाँ पर जमू कश्मीर के जो LG है, मनो सिना, उनसे बाचीत हुई, और कश्मीरी migrants के rehabilitation पर सरकार ने क्या काम करा है, उसको लेकर के discussion हुआ, देखे गए सबसे एक unfortunate चीज़ जो हमारे देश के अंदर है, वो ये है, कि 1990 में ये migration हुआ, उसके बाद कई सरकार आई और कई सरकार गई, इस बीच जब हम देखते हैं, तो हम क्या देखते हैं, कि जो कश्मीरी पंडित हैं, या जो कश्मीर के migrants हैं, उनको एक तरह के से political tool के तोर पर इस्तमाल करा गया, अगर हम बात करें 2008 की, तो 2008 में मनमोहन सिंग जी की government ने 2900, 3000 jobs जो हैं, कश्मीरी migrants के लिए approve करें, कि हम इने 3000 नौकरियां देंगे, जिस में से 2900 jobs दी गई, उसके अलावा 2015 की अगर हम बात करें, 2015 में Prime Minister's Development Package अनौन्स करा गया, 2015 में आसे 7 साल पहले, मोधी जी की सरकार ने क्या करा, कश्मीरी migrants के लिए 3000 ग कि हम काफी सारे लोगों को accommodation वगेरा भी देंगे, तो यहां पर 2015 में 920 करोड का एक project तयार करा गया, जिस में 6000 families को घर वगेरा देने थे, accommodation unit देने थे, अब आप देखिए कि सरकार की जब बात आती है, या जब कहें कश्मीरी migrants की बात आती है, कश्मीरी पंड़त्स की अगर का बात आती है, तो government दिखाती है कि हम बहुत उनकी care करते हैं, we are very sensitive towards them, और बहुत उनका हम ध्यान रगते हैं, बट अगर आप reality देखें, तो इन 6000 transit accommodations में से, सिरफ और सिरफ 17% घर ही पिछले 7 साल में सरकार तयार कर पाई है, ये report है government की, कि past 7 years के अदर, according to the home ministry, only 17% of the proposed accommodation for कश कश्मीरी pundits has been completed in the past 7 years, पिछले 7 साल में सरकार सिरफ और सिरफ 17% घर ही तयार कर पाई है, देखें कितना बड़ा failure एक तरहें किसे government का है, क्योंकि जब बात आती है, कश्मीरी migrants की, कश्मीरी pundits की, तो सीधी सी बात यही है, कि हमेशा से, अगर आप देखें, तो 2014 के समय प है, या इतनी ज़्यादा care करती है, तो भई, आप पिछले 7 साल में 6000 transit accommodations भी provide नहीं कर पाए, 7 साल में चलो ठीक है, हम मानते हैं कि 6000 एक बहुत बड़ा number है, बट सरकार के लिए इतना बड़ा number नहीं है, 6000 मान लिए हमने बहुत बड़ा है, 6000 में से आप 50% काम भी नहीं कर तो 920 करोड रुपीस का ये project था, जिसमें क्या था, अगर हम बात करें कि भई, 6000 accommodation units तयार करके देनी थी, फरवरी तक, अभी फरवरी 2022 तक, सिरफ और सिरफ यहां पर अगर हम बात करें, तो 1000 units ही, यानि कि 1000 में से सिरफ और सिरफ 6000 में से 1000 घरी पूरी तरेंके से अभी तक complete ह पाएं, और यहां पर अगर हम देखें, तो भई, 50% unit ऐसी हैं, जिन पर अभी काम चल रहा है, नहीं चल रहा, तो कुल मिला कर गए, ये हालात हैं, ये situation इस टाइम पर हमें देखने को मिल रही है, बाकी हैं किस तरहें किसे से क्या कोई चीज़े रहती हैं, बर the main thing is, कि कहीं एक political मुद्धा बना करके उनको रह दिया गया है, आप at least उनके लिए काम तो करें, बड़ आप खुद देख सकते हैं कि parliamentary panel की ये report है, ministry की ये report है, सिरफ और सिरफ पिछले 7 साल में, 17% घरी तयार हो पाएं, ज्योंकि एक बहुत ही unfortunate चीज़ है, बहुत ही, मतलब इस चीज़ clear हैं, तो make sure to like the video, आगे की तरफ बात करते हैं, another important news की, another important news is related to India's geography and Indian Navy, देखे गाइस क्या राकी, तो इंडिया आप को याद होगा कि बहुत शुरू से ही हम क्या देख रहे हैं, from the time of ancient, मतलब ancient period से ही हम क्या देख रहे हैं, हर कोई इंडिया पर आ करके राज करना चाहता थ चाहे इंडो ग्रीक्स हो गए हों, चाहे शक हो गए हों, कुशान हो गए हों, उसके बाद भी अगर आप देखें, तो फिर किस तरह कैसे हमें तुर्क्स आते हुए देखने को मिले, अफगान आते हुए देखने को मिले, साथी साथ मुगल्स आए, फिर उसके बाद अंग् को देखें, जिस त्रेके से हम, मतलब situated है, हम क्या करते हैं, एक तो जो सिल्क रूट है, भाई चाइना और यॉरप के बीच में, जो एक सिल्क रूट होता मिडल एस के बीच में यहाँ पर जो सिल्क रूट होता था, इस सिल्क रूट के अब देखो क्या है कि जब हम तीन तरफ से पानी से गिरे हुए है इसके फायदे भी है और नुकसान भी है फायदा क्या है कि हम इंडियन ओशन के अंदर एक बहुत ही important strategic power है ठीक है हमारी जो location है वो location इतनी important है कि हम इंडियन ओशन में काफी ठीकता काम कर सकते हैं वहीं दूस दूसरी तरफ नुकसान क्या है कि भई safety का भी एक चक्कर है आपने देखा होगा कि जब मुंबई attacks हुए थे तो आतंगवादी और कसाब वगेरा यहीं से आयते समुद्र के कि ना रही अब क्या है कि इंडियन नेवी कि अगर हम यहाँ पर बात करें तो इंडियन नेवी न क्योंकि जब बात आती है मलाका स्टेट की तो देखो क्या है चाइना से समान निकला ठीक है फिर यह सिंगापॉर और वहां से होता हुए मलेशिया के बीच से मलाका स्टेट मलाका स्टेट यह बढ़ती है कि मलाका स्टेट से इंडियन ओशन में entry लेते हैं यहाँ पर क्या ह कर रहा है बेल्ट रोड इनिशेटिव पर काम कर रहा है वो चलो सब पता ही आपको तो कुल में लाकर के यहां पर अगर हम बात करें तो इस टाइम पर इंडियन नेवी स्टेटेजिकली एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है इंडियन ओशन के अंदर पहली बा बतात है हमारे को जरुइत है कि हमें हमारे इंडियन नेवी स्टॉंग हुनी चाहिए नए-nay इकविपेंटि होने चाहिए है नए-nए टेकनोलोजी होनी चाहिए और एक चीज होना कि हरे चीज हमारे बात करते हैं तो देखे क्या प्रॉब्लम है कि हमारे देश में चाइन से compare करें तो चाइना से काफी कम सब्मरीन हमारे पास है एक यही सबसे बड़ी problem हमारे सामने थी तो इंडियन नेवी और भारत सरकार ने उसका solution क्या निकाला कि हमने अमारिका से पी-81 long range maritime patrol aircraft खरीद लिए यह जो पी-81 long range maritime patrol aircraft है इनका में मकसद क्या है कि यह anti submarine warfare में काम आते हैं सपोस करके चलिए कि कल को चाइना का कोई सब्मरीन इंडियन ओशन में घूम रहा है तो यह जो पी-81 long range maritime patrol aircraft है यह उस सब्मरीन को track कर लेगा कि भीया यहां पर चाइना का सब्मरीन गूम रहा है इंडियन ओशन में और अगर ज़रूरत पड़े तो यह उस सब्मरीन को खतम भी कर सकते हैं मतलब एक missile निकल कर जाएगी और वह सब्मरीन खतम तो इंडियन नेवी ने इस तरह कि कि 12 P81 Long Range Maritime Petroleum Aircraft जो हैं इंडक्ट कर लिए हैं साथ ही साथ यहां पर अगर हम बात करें तो MH660R Multi-role Helicopters पर भी बात्चीच चल रही है तो कुल मिला करके इंडियन नेवी एक बहुत ही important role इस टाइम पर प्ले कर रही है इंडियन ऊशन में Strategically काफी important role यहां पर प्ले करा जा रहा है और geography इंडिया की जो geography है उसमें एक important advantage इनको दे रही है और यही बाते parliamentary standing committee के सामने रखी भी गई ठीक है तो कोई doubt आपका है यहां तक तो प्लीज पूछ लें आप doubt नहीं है चीज़े clear है तो make sure to like the video अब बात करते हैं another important news की and this news is related to golden लंगूर habitat देखा ही होगा बंदर जैसा होता है देखने में बट क्या है कि जो लंगूर होता है वो white color का होता है face उसका एकदम black होता है लंबी पूछ होती है जो tail होती है लंगूरों की वो काफी लंबी होती है compare to monkeys compare to monkeys इनकी जो tail है वो काफी लंबी रहती है अब देखे सीरी सी बात यहां पर क्या आ रही है बात यहां पर यह है कि अगर हम बात करें golden लंगूर की तो इनका नाम golden इसलिए है क्योंकि इनका जो फर होता है यह golden color के होते हैं यह photo में आप देख भी सकते हो तो golden लंगूर क है कि यहां पर अगर हम बात करें लंगूरों की golden लंगूर की तो golden लंगूर एक वैसे ही endangered primate species है यानि कि अगर हम इनके आयूसियन स्टेटस की बात करें तो endangered इनका स्टेटस है अब क्या हो रहा है कि पिछले कुछ years के अंदर हम क्या देख रहे हैं कि एक study सामने निकल करके आई है जिसमें पता लग रहा है कि जो golden लंगूरों लंगूर का habitat है वो लगतार decline कर रहा है क्या है कि जब हम बात करते हैं इंडिया और भुटान के area की तो असम का जो खास तोर पर region है यह आपका डूबरी वाला area डूबरी बंगोई गाउं यह वाला जो area है यहां पर यह golden लंगूर हमें देखने को मिलते हैं अब क्या था कि इनका लगतार habitat जो है decline कर रहा है और उसके पीचे काफी सारे reasons है कि दिरे दिरे एक तो population बढ़ रही है जंगल काटे जा रहे हैं दूसरी चीज क्या है कि जो यह area है असम का बंगोई गाउं डिस्टिक्ट वाला area यहां प करके भी यहां पर काफी ज़्यादा बवाल हुआ तो वाइड लाइफ सेंच्री नहीं बनाए गई अब प्रॉब्लम क्या है कि जो मानस नैशनल पार पड़ता है असम के अंदर मानस नैशनल पार में इनकी काफी ठीक ठाट population है बट प्रॉब्लम यह आ रही है कि वहां पर लगातार इनकी population फिलाल डिकलाइन कर रही है तो यह एक study सामने निकल करके आई है जिसको हमने यहां पर discuss करा तो कोई doubt आपका यहां तक है तो प्लीज पूछ लें आप doubt नहीं है चीज़े clear हैं तो make sure to like the video वीडियो को like जरूर करें आप प्लीज अगर आप लोगों ने अभ semi conductor chips में शॉर्टेज काफी लंबे समय से आ रखी है जब से कोविड-19 हुआ है तभी से हम क्या देख रहे हैं सेमिकंडॉक्टर चिप्स की शॉर्टेज बनी हुई है क्यों क्यों कि यह जो चिप्स है यह चाइना टाइवान और साउथ कोरिया यहां पर सबसे जादा बनती है यान चलो ठीक है कोई बात नहीं हुई तो हुई अब इंडिया ने क्या करा इंडिया ने भी और बाकी कंट्रीज ने भी सेमिकंडॉक्टर चिप्स की मैनिफेक्ट्रिंग के लिए काम करना शुरू करा और भारत सरकार ने सेमिकंडॉक्टर चिप मिशन की शुरुआत करी कि हम semiconductor chips को बनाएंगे और इसका production करेंगे manufacturing करेंगे बट देखो सीडी सी बात है manufacturing करने के लिए raw material तो चाहिए raw material कहां से आएगा तो raw material का जो main source है semiconductor chips की जब हम बात करते हैं तो semiconductor chips का raw material है जिसमें आप देख सकते हैं कि भई neon gas का इस्तमाल किया जाता है palladium का इस्तमाल किया जाता है साथी साथ जो है और भी काफी सारे raw materials में चीज़ों का इस्तमाल करा जाता है अब ये जितनी भी चीज़ें हैं जितने भी key metals हैं चाहे nickel हो गया, platinum हो गया, titanium हो गया neon gas हो गई या कहलीजे आप palladium हो गया ये सब के सब Ukraine और Russia के पास है यानि कि ये जो दो country है Ukraine और Russia ये semiconductors के raw material में key role play करती है यानि कि सब world का जो 70% neon gas है और neon gas की जो demand है वो सिर्फ और सिर्फ यूकरेन और Russia के पास ही है और इनके पास rare elements भाई देखो ये तो metals है ये elements है जो हमें अर्थ के अंदर देखने को मिलते हैं चाहे निकल की बात करें आप titanium की बात करें ये सब क्या है इनके reserves रशिया और यूकरेन पे ही है अब रशिया यूकरेन की वज़े से क्या हो रहा है इनके बीच में conflict चल रहा है अब यहाँ पर raw material की shortage हो रही है अब इस raw material की shortage की वज़े से क्या हो रहा है कि जो हमारा automobile sector है electronic sector है Indian industry है उसको काफी जादा नुकसान हो रहा है अब इज़े को क्या हुआ था कि COVID-19 के समय पर मैंने आपको बताया कि चाइवान, साउथ कोरिया और ताइवान से chips आने में दिक्कत हो रही थी तब हमारी automobile sector और यह industrial sector को नुकसान हुआ अब क्या हुआ कि अब यह Ukraine और Russia की वीच में conflict हो गया अब इनके पास raw material है वो raw material ही नहीं आपा रहा उसमें भी नुकसान हो रहा है तो यह एक important news थी यहाँ पर इसमें हमने इसको पूरे के पूरे इशू को discuss करा बाकी experts का कहना है कि हाँ हो सकता है कि आने वाले दो तीन महीने में ठीक ठाक हालात बन जाए मतलब पहली जैसी condition बन जाए तो लेट सी एंड लेट सो फॉप फॉप फॉर दा information यहां पर यह है कि अगर आपकी कोई भी inquiry है यूप से प्रप्रेशन से रिलेटेड या अनकेडमी सब्सक्रिप्शन से रिलेटेड तो आप हमें इस गिवन नंबर पर कॉल या वाट्सप कर सकते हो आप हमारे टेलीग्राम और फेस्बुक चैनल पर भी जुड़ सकते हैं लिंक इस इन दर डिस्क्रिप्शन बाकि जब आप लोग यूज करोगे हमारा रेफ्रेल कोड रेंक 10 तो हमारा रेफ्रेल कोड रेंक 10 यूज करने पर आपको एक्स्टर 10% का डिस्काउट मिल जाएगा अनकेडमी सब्सक्रिप्शन पर और जितने भी स्कॉलर्शिप टेस् हैं डेली कुईज हैं उसमें आप फ्री आफ कॉस जाकर के पार्टिस्पेट करें